तो दोस्तों आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा कि बहुत सारे बंदे होते हैं जो अपने मोबाइल फ़ोन में साइड से back कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर तो मैं अभी कर नहीं पा रहा हूँ क्योंकि उनको बटन्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। वहाँ पर ऐसे करते हैं वो साइड से back हो जाता है, अगर ऊपर करते हैं तो रिसेंट एप्लीकेशन ओपन हो जाते हैं। वो लोग कैसे करते हैं वही मैं आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ, और आप कैसे कर सकते हो वही मैं आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा। तो सिंपली से आपने इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना है। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, चाहे आपके पास रेडमी का, ओप्पो का या पोको वगैरह कोई भी मोबाइल फ़ोन है, वन प्लस का, ए टी सी, तो आपने क्या करना है, मेरी वीडियो को फॉलो करना है यहाँ पर, ठीक है। एंड सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर सेटिंग में चले जाना है, फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। उसके बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड डिस्प्ले के ऑप्शन में आपको चले जाना है। जैसे आप डिस्प्ले के ऑप्शन में जाओगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपने दोस्तों यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नेविगेशन बार का। तो सिंपली से आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्वाइप जेस्चर पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके जो बटन हैं वो हाइड हो जाएंगे, मतलब अभी बटन हट जाएंगे। हटने के बाद अभी आप दोस्तों देख पाओगे कि मैं ऊपर करूँगा तो ये जो है ऐसे रिसेंट एप्लीकेशन ओपन हो जाएंगे। एंड इधर करूँ, अगर मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड इधर से करूँगा तो मैं back हो जाऊँगा। यहाँ पर मुझे बटन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर बाई चांस मुझे ये अच्छा नहीं लगता, मुझे इसको हटाना है, तो हटाने के लिए मैं फिर, फिर से जाऊँगा सेटिंग में, फिर से जाऊँगा डिस्प्ले में एंड यहाँ पर नीचे जाने के बाद आपको आ, फिर से चले जाना है नेविगेशन बार में। सॉरी नीचे था नेविगेशन बार एंड वहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको इसे बंद कर देना है। तो यहाँ पर जाने के बाद मैं बटन सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड वापस से आपके जो बटन है वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप ये सेटिंग कर पाओगे अपने किसी भी मोबाइल फ़ोन में। यहाँ पर मैंने Samsung का मोबाइल फ़ोन यूज़ किया था।